हालो दूस्तो वैलकम टू हैल्थ और फन लाइफ आज की इस वीडियो में हम जानेंगे सुर्य ग्रहन 2022 के बारे में इस साल सुर्य ग्रहन 2 होंगे लेकिन कौन से दिनांक में कौन से समय पर ये होंगे इसकी पूरी जानकरी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है साल 2022 का पहला सुर्य ग्रहन एप्रिल मैने में लगने वाला है और सुर्य ग्रहन एक खगोली घटना होती है धार्मिक तोर पर सुर्य ग्रहन को अशूप माना जाता है ऐसे में आये जानते हैं कि इस साल भारत में सुर्य ग्रहन की डेट यानि की धिनांक समय और सुतक काल के बारे में पूरी जानकारी सुर्य ग्रहन उसे कहा जाता है जब चंदरमा सुर्य को पूरी तरसे ढग देता है यदि भारत में ग्रहन नजर नहीं आता तो सुतक काल नहीं माना जाता है साल 2022 का पहला सुर्य ग्रहन 30 एपरिल को लगेगा वही दुसरा जो सुर्य ग्रहन है वो 25 अक्टूबर को लगेगा सुर्य ग्रहन की दुरुष्चता के अनुसारी सुतक काल निर्दारित किया जाता है अगर भारत में कोई ग्रहन नजर आता है तो उसका सुतक काल मानने होता है और यदि भारत में ग्रहन नजर नहीं आता तो सुतक काल नहीं माना जाता है भारत में धार्मिक दुरुष्टी से ग्रहन को शूप नहीं माना जाता तो आएए जानते हैं सुर्य ग्रहन का समय के बारे में साल का पहला सुर्य ग्रहन 30 एपरिल को मद्य रातरी के 12 बचकर 15 मिनिट से शुरू होगा और सुबह के 4 बचकर 7 मिनिट तक रहेगा ये अंशिक सुर्य ग्रहन होगा साल का यह पहला सुर्य ग्रहन दक्षीन अमरिका के दक्षिनी पच्षिमी हिस्से में दिखाए देगा प्रशान्त महासाकर में अटलांटिक और एंटार्टिका में नजर आएगा क्योंकि ये भारत में ये सुर्य ग्रहन नजर नहीं आएगा इसलिए यहाँ पर इसका सूतक काल प्रभावी नहीं माना जाएगा तो चलिए अभी जानते हैं इस साल का दुसरा सुर्य ग्रहन के बारे में साल का दुसरा और अंतीम सुर्य ग्रहन 25 अक्टूबर 2022 को लगेगा ये इस दिन मंगलवार है मंगलवार के 25 अक्टूबर को सुर्य ग्रहन शाम के 4 बचकर 29 मिनट से लेकर 5 बचकर 42 मिनट तक लगेगा ये सुर्य ग्रहन यूरोप, अफरीका, महात्वीप के उत्तर पुर्वी भाग में एशिया के दक्षिन पश्चिमी भाग और अट्लांटिक में ही दिखाए देगा भारत में भी कुछ जगह पर ये सुर्य ग्रहन नजर आएगा जिससे यहां सुतक काल्बी प्रभावी रहेगा तो दोस्तों सुर्य ग्रहन 2022 के बारे में जानकर या अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को प्लीज लाइक कीजे, शेर कीजे और मेरे चैनल से जुड़ने के लिए प्लीज लाल बटन दबा के सब्सक्राइब भी कीजे, थैंक यू